आज हम आपको बताएंगे दोस्तों मस्जिद का किबला महराप किस तरीके से लगाया जाता है तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर ले चलिए दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले मेसरिमैंट कीपली एक लगेंगे कैसे मैंने उड्लेड कर लिया तो सब करें दोस्तों अब क्या करना है पने को इसके उफर मारकिंग करना है इसके अंदर में जो किसे पहले यह किने की एक रटे करना ऐड़े लेकर तुक्डे क्ना जोट तो यह किस आई नियुक्त है कि लोह इसके अंदर में द लगता है लोह के उपर में कब सकता है दोस्तों नुट सकता तो यहीं और पेय स्टें का पन लेंगे इसको गाड़ा करने के लिए ciment की बी ciment भी मिक्स किया है मैंने निसके अंदर में तो यह गाड़ा हो गया ताकि जोईटों के अंदर नना निकले ए तो यह जो किलिब लिये थे यह ताममे गिराड इसके अंदर में डालना है अब यह अपना कितना अच्छा काम हो रहा है इस मस्जित में दोस्तो आपको एक बात बता दू यह मजए अंधर वांदरा परदेश के तिरूपति के हैं जो भी भाई तिरूपति से एक वीडियो देख रहे हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है वीडियो यह आ वहां का एडेस है पीपी चावडी मजीन तो जो भी तिरुपती से देख रहे हैं वह भी वहां जाके देख सकते हैं इस एड़ेस पर जो मैंने बताया है तो दोस्तों यह पिल्डर लगाएं इसमें इस पिल्डर का दोस्तों तकरीबर वेट सतर या तो आप इस चीज़ को हमेशे द्यान रगना कभी भी अकेले बिल्कुल भी बजन न उटाएं जो कि बजन उटने से अकेले हम तो क्या राद दिन काम करते हैं दोस्तों हमारी के परिश्टी के यह अपने लक्ष चुके हैं दोस्तों फूल की पट्टी फूल की पट्टी लगन लिख सब्सक्राइबकानजिए जो उर्म सव एक यारंटी है क्योंकि सब्सक्राइब करने, फूस्सिंड ऊबगें माल है, कम हम लगा रहे हैं by गड़नें के इसमें नहीं होगारंजितरी सब्सक्राइब काम चमरद सब्सक्राइब करनाना है तो आपको हमारी number मिल जाएंगे वीडियो के लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते रहें ताकि आगे से आगे वीडियो हम आपको अच्छी से अच्छी वीडियो लाके देश सके दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं जोइड वगेरा तो यह जो पूरा एकदम करके निकाल दिया था ताकि यहां फिटिंग करने में ज्यादा दिक्कत ना है तो दोस्तों इस वरकिंग में टोटल वरकिंग में हमें तकरीबन चार दिन लगा था इसके अंदर में चारे दिनी के अंदर में पूरा कंप्लीट कर दिया था हमने तो दोस्तों सिर्फ दो ही वर्कस थे हम को ज्यादा नहीं थे दो वर्कस मिलकर ही पूरा काम को अंजाम दिया हमने यह काम यहां लगबग हो चुका है अपना सबसे उपर का आइटम हो रहे गया जिसमें कलमा भी ह आता है कलमा बहुत ही शांदाल लग रहा है इसका कलर अलगी दिया था दोस्तों ने क्योंकि इसमें आइतल कुछी बलेग आ गई अल्ला मुहम्मद के नाम भी इसमें बलेग ही आ आगए वह आप देख रहे होंगे तो हमने सोचा वह इसके अंदर में कलमे के अंदर में यह बले अपना गोल्डन कलर देंगे ताकि एकदम उठकर अच्छा दिखेगा कलर यह लगबग अपना कंप्लीट हो चुका है वरकिंग दोस्तों सिर्फ उपर की आयतों की पट्टी बची हुई है यह भी आयतों की पट्टी भी हम लगा ही देंगे इसको सबसे पहले लगा र यह यहां पूरा कंप्लीट हो गए दोस्तों खाने खाबा भी लग चुका है मेंबर रहे अपना तो मेंबर भी कुछ इस तरीके से कंप्लीट आपको बता ही देंगे हम आपको क्योंकि वीडियो ज्यादा हो रहे थी दोस्तों इसलिए वीडियो को शोट करने की चक्र में हम बनता है दोस्तों प्लीज लाइक शेयर एंड सस्क्राइब जरू करते हैं मेरी चैनल को चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में